अस्सलाम अलेकुम और रहमतुल्लाहिव बरकातों ये इस्टुडेंट्स आज हम क्लास फाइव ग्रामर चेक्टर वन प्लांट केंगी फन सॉल्व करेंगे दे सेंटेंस पार्ट्स तो जैसा हम पहले भी पढ़ चुके हैं सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं सब्जेक्ट होता है आप अपने नोट बुक में उसको सर्कल और अंडरलाइं कर सकते हैं तो यहां पर देखिए आपका सबसे पहले सेंटेंस है दा लॉव दा चाइल्ड तो हम जानते हैं जो सब्जेक्ट होता है काम करने वाला होता है वह सब्जेक्ट होता है जैसे यहां दा डॉग है और उसके बाद का फुरा हिस्ता रोता है वह रेटिके अथे होता है तो इस तरीके से आप यहां दा ओक को सर्कल करेंगे और लॉवदच kinderg को the subject and underline the predicate. सेव ऐसी देखिए, यहां पर the hunter यहां पर subject है, got the hair, predicate है, where subject है, does the hair live in winter यह, who यहां subject है, बाकी जो इससा बचेगा वो predicate, they subject बाकी predicate, the girl, the son, what, allies, high, यह सारे subjects है, इन गाप को encircle करना है, और बाकी यहां पर sentences हागी जोदि यह बचे हैं, वो predicate है, उनको आपको underline करना है next, देखिए, question भी है, match column A with column B to match subjects with their predicate, वो यह same sentences pattern है, subject को predicate से match करना है, बस यहां पर यह धियान रखना है, कि हमारे जो subject को predicate से match होना चाहिए, जैसे पहला देखिए, the earth, आर्थ के सांथ यह जो सारे sentences हैं, इन में से एक ही match करता है, कौन सा? moves around the sun, कि वो sun के चारो तरफ move करती है, तो हम आर्थ को C से मिला देगे, बन को C से, the earth moves around the sun, next, देखिए, my grandmother tells me stories, a clever fox was standing under the tree, writing makes a man perfect, the sun rises in the east, the boy are in the library, लड़के library में है, my pen is on the table, मेरा pen table पा है, this flower smells sweet, इस flower की खुच्बू बहुत अच्छी है, इस तरीके से आप इनको match कर देंगे, और इस तरीके से आपको grammar portion यहां पा, end हो जाता है, next video इंशाल्ला, next exercise देखींगे, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh,